अभी चलेगा बाबू सोना, उसके बाद चलेगा रात भर का रोना। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आपका टीचर, आपका दोस्त अरिहंत। आज वीडियो लेकर आ गया हूं उन स्टूडेंट्स के लिए जो phone addiction से पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं, जो इससे समस्या में पड़े हैं कि सर पढ़ाई तो करना चाहते हैं लेकिन फोन का distraction बार बार सामने आ जा रहा है, कितनी भी कोशिश करें हम छोड़ ही नहीं पा रहे हैं। इस वीडियो में कुछ ऐसे रीजंस, कॉमन रीजंस डिस्कस करेंगे जिसकी वजह से phone addiction बढ़ रहा है आप लोगों का, एंड उसको सॉल्व कैसे करना है वो भी डिस्कस करेंगे। अगर आप लोगों की जो प्रॉब्लम है उसका डिस्कशन हो और उसका सोल्यूशन मिले तो नीचे कमेंट करके बताना, उसके बाद फोन बंद करके पढ़ाई में बैठ जाना। सबसे पहली चीज, सबसे कॉमन प्रॉब्लम जो मैं स्टूडेंट से फोन पे बात करता हूं तब सुनता हूं कि सर बॉयफ्रेंड है या गर्लफ्रेंड है एंड वो भी उनको मैसेज करना है टाइम टू टाइम, बड़ा ही पॉजिटिव होके रखा है या होके रखी है, एक बोल रहा है कि भाई बाबू सोना तो करना ही है। भाई आज तुम बाबू सोना करोगे, फेल हो गए ना तो फिर दिन रात रोना ही चलेगा और कुछ नहीं चलेगा, क्योंकि आज बाबू या सोना हो, आगे जाकर उनको भी एक ऐसा लाइफ पार्टनर एक्सपेक्टेशन है जो क्वालिफाइड रहे। आज जमाना क्लियर है भाई साहब, लड़कियों को लड़कों को दोनों को ही इक्वली मैच प्रोफाइल चाहिए कि भाई मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूं तो कोई C A, M B A, C S या सिमिलर टाइप की स्पाउस मिले या हस्बैंड मिले, तब जाकर वो लोग अपना जो even if it is love marriage you certainly look for some kind of a commonality when it comes to your educational qualification. Second, उससे भी खराब है उन मेरे भाइयों के लिए जिनमें ये टैलेंट ही नहीं है कि खुद से पटा सके और जो लव मैरिज नहीं कर पा रहे हैं, अरेंज मैरिज के होप में है कि हाँ मम्मी पापा करवा देंगे। आजकल specially the girls in our country are better educated than the guys, and चाहे आपके पास कितना ही खानदानी पैसा हो, 8 out of 10 girls will tell कि नहीं लड़का सिर्फ बीकॉम पढ़ा हुआ है या मेरे जितना पढ़ा हुआ नहीं है, मैं तो नहीं करूंगी शादी। And this is the reality and which is good also. So मेरे कहने का ये मतलब है कि अगर Mobile phone में बाबू सोना चल रहा है और आगे वाला बहुत पॉजिटिव है, उसको क्लियरली बोलो भाई और <laughs> भाई बहन ने क्लियरली बताओ उनको कि अगर आप सीरियसली मेरे वेल विशर हो then you let me study for the next 2 months. In fact, you encourage me to put my phone away. तब वो रिलेशनशिप का मतलब है, नहीं तो ट्रस्ट मी अगले ही दिन वो रिलेशनशिप गायब हो जाना है। The moment you fail they will move on. सबसे पहला रीजन ये है, सबसे आप लोगों को निकल जाना। अच्छा सर दोस्तों का मैसेज आ रहा है, दोस्तों की परेशानी चल रही है, सर मेरे तो दोस्त है, उनको डाउट्स है, क्वेश्चंस है, मेरे को तो उनको समझाना पड़ेगा ना सर, मैं कैसे नहीं समझाऊं उनको। भाई साहब आप अगर फोन ऑफ करके रख दोगे तो क्या दुनिया खत्म हो जाएगी? वो दोस्त जो है वो आपके जैसे 6 और दोस्तों को मैसेज कर रहा है, कोई ना कोई तो हेल्प कर ही देगा। एंड हेल्प नहीं कर रहा तो भी आपकी जिम्मेदारी नहीं है कि आप एट your own cost किसी को रोज हेल्प करते रहो। You have to put yourself first, क्योंकि रिजल्ट तो आपका अकेले का आएगा, आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे कि आपने दोस्त को कितने हेल्प किया। I am not telling you to be selfish, हो सकता है आपको भी कभी जरूरत पड़े, लेकिन दिन भर या तीन तीन चार चार घंटे किसी दोस्त को हेल्प करने के चक्कर में आप खुद का जो टाइम गंवा रहे हो, That can not be justified. आजकल वेदर चेंज हो रहा है, सर्दी खांसी बहुत चल रही है, तो वो भी ख्याल रखना। <clears throat> उसके अलावा <clears throat> हेल्प करना है दोस्त की, हेल्प लेना है दोस्त है, हफ्ते में एक बार कॉल करो ना यार, एक घंटे की कॉल करो, आधे घंटे की कॉल करो कि भाई इसमें इसमें हेल्प चाहिए, that's it. Then you start doing your self study preparation. Specially अगर दोस्त को हेल्प चाहिए एक्स्ट्रा करिकुलर मैटर्स में, तब तो it is strict no no till your examinations come. Third चीज है सर डिस्ट्रैक्शन, जो टेस्ट सीरीज चल रहा है, अभी तो आईपीएल आने वाला है सर, महेंद्र सिंह धोनी का हो सकता है लास्ट सीजन हो। अरे भाई पिछले छह बार से महेंद्र सिंह धोनी का लास्ट सीजन ही हो रहा है, he still playing and even if he retires, even if he doesn't retire, चाहे कोहली हो, चाहे शर्मा हो, चाहे धोनी हो, भाई साहब आपकी पढ़ाई पर क्यों इंपैक्ट डाल रहे हो? वो नहीं आएँगे आपको बोलने के लिए कि बेटा you had supported me in my last series, thank you so much, तुम्हारी वजह से कप मिला, ये लो एक करोड़ रुपए मेरी तरफ से। नहीं होगा। Why are you prioritizing somebody else which right now is immaterial to you? और नहीं सर ये तो जुनून है। भाई तुम्हारा जुनून तुमको ही ले डूबेगा और किसी को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, तुमको लेकर डूबेगा, इमोशनल होगे हो जाओगे, but you will be the loser in the long run, as simple as that. तो आईपीएल आप लोगों को क्लियर करना है। ऐसे भी यार आधी सेटिंग रहती है आईपीएल में, आपको सच में अभी भी अभी भी लोग देख तो रहे हैं करोड़ों करोड़ों, मैं भी कभी कभी देख लेता हूँ, but I don't believe one percent what happens in that particular league. मेरे को लगता है सब स्क्रिप्टेड ही है, आधा तो उसमें मेरे को फर्जी फ्रॉड ही लगता है, तो it's not even interesting anymore, it's just like entertainment, खाना खाते खाते देख लिया, बंद करके निकल गया। तो <clears throat> आईपीएल क्रिकेट बंद करना है। उसके बाद सर इलेक्शन आ रहे हैं, इस बार 400 पार करवाना है या इस बार मोदी को बाहर करवाना है? भाई आपके वीडियोस देखने से, ओपिनियन पोल्स देखने से, एग्जिट पोल्स देखने से कुछ नहीं होगा। वोट करना जाकर बस, that's all that you can do, उसके बाद कुछ भी नहीं कर सकते। वोट कर देना, बाकी no indulging in any political things. Stock market का प्रॉब्लम हो रहा है सर, रोज स्टॉक मार्केट देख रहा हूँ भाई, <clears throat> पांच सौ हजार पांच हजार रुपए कमाने के लिए तुम अपनी पढ़ाई क्यों छोड़ रहे हो? दो महीने पढ़ाई कर लो, तीन महीने पढ़ाई कर लो, उसके बाद करना जी भर के स्टॉक मार्केट, तूफान मचा देना। हर्षद मेहता तो मत बनना, लेकिन राकेश झुनझुनवाला भी वो तो स्वर्गवास हो गया उनका, लेकिन उनकी तरह बन जाना। यही दुआ रहेगी कि आप भी उतने सक्सेसफुल बनो, लेकिन अभी आपको प्रायोरिटाइज करना है अपनी पढ़ाई के ऊपर। सेंसलेस स्क्रोलिंग करते रहता हूं सर, एक बार फोन हाथ में लग जाता है उसके बाद ऑटोमेटिक होता रहता है, तो फोन रखो ना और किसी के पास। मम्मी से डर लगता है मम्मी को दे दो, पापा से डर लगता है पापा को दे दो, बोलो मेरे को छह घंटे बाद ही देखना देना उसको, फिक्स टाइम रख लो। नहीं सर आपके वीडियोस तो देखना है ना यूट्यूब पे, बिल्कुल देखना है, मैं ये नहीं बोल रहा कि आप कंप्लीट संन्यास ले लो, फोन देखो शाम में एक घंटे दो घंटे देखो, मतलब पढ़ाई होने के बाद, या फिर तीन तीन घंटे के ब्रेक में दस दस मिनट देखो, एंड शाम में आधा पौना घंटा देख लो। Study related phone usage is different. अगर आप क्लासेस देख रहे हो, ये नहीं कि सर यूट्यूब पे स्क्रोलिंग कर रहा था क्लासेस के लिए, रिवीजन के लिए, बट डाइवर्ट हो गया। No, then that is you are जानबूझ के doing it. You have to ensure कि क्लासेस देखना है तो जो क्लासेस खरीदी है वो देख रहे हैं, देखते खत्म हुआ बंद। सेल्फ कंट्रोल जरूरत है भाई, सेल्फ कंट्रोल नहीं रहेगा तो कैसे क्लियर करोगे बाद में? For such a stupid thing like using your mobile phone you will fail. Fail होके फिर पछताओगे कि अरे सर फेल हो गए, फेल हो गए, इससे अच्छा तो मोबाइल यूज नहीं करते। तो why do you want to even take that chance? This can be the biggest destroyer of dreams for sure. आपको भी ये बात पता है, जो लोग यहाँ तक स्पेशली पहुंचे हैं उनको कुछ तो फील हो रहा है कि हाँ थोड़ी सी गिल्ट है हमें भी। एंड अभी फर्स्ट स्टेप जो आपको करना है इस वीडियो को देखने के बाद, नीचे कमेंट करो कि sir I am shutting down my phone right now, for the next three hours I will not be using it, या for the next six hours I will not be using it, and every single day I will make a schedule कि मेरे को 10-10 मिनट 15-15 मिनट कब फोन यूसेज करना है और किस किस चीजों के लिए करना है। एंटरटेनमेंट करो, मोटिवेशनल वीडियोस देखो, क्लासेस देखो, टाइम पास करो, लेकिन 10 मिनट के लिए after three hours of satisfactory studying. ऐसा नहीं कि तीन घंटे बुक लेके बैठा था, तीन घंटे बुक लेके बैठ गया, चलो चलो, no, after you have completed your targets you will take your mobile phone and you will commit yourself कि मैं उस जब तक सेटिस्फाइंगली कंप्लीट नहीं कर लेता कोई टारगेट, मैं अपना मोबाइल फोन नहीं देखूंगा। Keep it for yourself as a reward to the hard work that you are doing. आज थोड़ा सा कंट्रोल करोगे, दो महीने बाद एग्जाम है, एक महीने बाद एग्जाम है, पंद्रह दिन के बाद एग्जाम है, बड़ा मदद मिलेगी आपको and you will really be happy and you will do very well in your examination. और कोई प्रॉब्लम्स है फोन रिलेटेड कमेंट करके बताओ, मैं या दूसरे दोस्त सॉल्व कर देंगे। <coughs> सब्सक्राइब टू दिस चैनल ऐसे ही यूजफुल छोटे वीडियोस के लिए practical, and hit the bell icon so that कोई भी नोटिफिकेशन आए तो आप जब मोबाइल फोन चालू करो तब आपको दिख जाए कि ये वीडियो देखना है, प्रैक्टिकल हेल्पफुल वीडियो रहेगा। Thank you so much for watching, all the very best.